सबसे पहले लेट सब्सक्राइब है एक अगरी मूद में तुम लोग चुप करोगे तु बोलुगा यार लेकिन क्या है थे रेजन फर रनवीर's mood swings? flop films perhaps? तुम लोगों को देखने को मिली वहले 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 बहुत कि लोगों को सब्सक्राइब है वानबी Sophie Hayat in a bold backless aftar और Sophie ने यहां अपनी आने वाली film के बारे में बताते हुए एक बाद धिर से आपने आपको Katrina Kaif के साथ compare कर दिया नाचले लंड़न एक स्टोरी है एक एक पहली बार आपने मुझे यह नहीं अविटार में देखा क्योंकि मैं माँ हूँ और दो बच्चों की माँ मेरे बच्चे इतने बरे और यह तो बॉलीवूड में कोई भी नहीं करेगा क्योंकि क्योंकि बॉलीवूड में ज्यादा तुस्यादा ग्लामर शलता है और अगर आप किसी को बता देख विपाशा बास हो या Katrina Kaif के आप मा की बच्ची बच्ची की माँ बनना है यह नहीं करेगे लेकिन क्यों नहीं करते हैं क्योंकि उनकी इमिज ख्राप हो जाती है मेरी हिंदी में हस रहो मेरी हिंदी में हस रहो मेरी हिंदी में हस रहो लगता है कि Sophie को एक रियालिटी चेक की जरूरत है She needs to get a life. Anyway, getting back to the film and the special screening यहाँ साभी स्टार्स थे काफी एक्साइट तो सी थिस माइथलोजिकल थ्रिल ओ मैं अभी अभी कुछ महीने पहले माँ बनी हूँ और अगले साल मैं अपने बेटे के साथ पियाओं कि एस पिक्चर देखे और बहुत खुशी हो रही है कि ऐसे फिल्में बन रही है जो हमारे कल्चर को प्रमोट करते है यह एक क्लासिक कहानी है और इस कहानी में हर कुछ चीज है जो है जो एक इंट्रिस्टिंग कहानी होती है काफी बहुत सारी तारीफ हुए है I'm really dying to go ahead see मैं बहुत खुश हूँ कि महाँबारत जैसी इतनी epic story के hero के ऊपर फिल्म बनी है Well, let's hope the film does well at the box office. Good luck to them!